वेलकम बैक टो आर चैनल अनवेशास क्रियेटिविटी और आज मैं आपके साथ में बहुत ही अच्छे प्लांट के बारे में बात करने जा रही हूँ जो कि जिसने हमें सर्दियों में तो फूल दिये ही हैं और गर्मियों में भी फूल देने वाला है और किस तरीके से देगा अगर आपने नोटिस किया हो या अगर आप मेरे पुराने विवर हैं तो आपने देखा होगा कि पिटूनिया पर पूरी विंटर में मेरे बास्किट्स जो थे फूलों से भरे रहे हैं और अभी भी आप देख सकते हैं कितने सारी फ्लावरिंग हो रखी है और बहुत ही या और दूसरा अलग सा पिंक कलर है तो इस तरह एक के ये मेरे हैं प्लांट तो इसमें हम कौन सी तरीके से कियार करें कि ये पूरे साल फ्लावर दे है क्या होता है पूरे साल करेगा लेकिन क्या होता है कि यह बीच में थोड़ी सी रेस्टू भी लेता है तो दो तरीके हैं इसको आप flowering हमेशा लेने के लिए एक तो इसके गर्मियों वाटे भी seeds आते हैं तो आप जाहें तो गर्मियों वाले seeds इस भी अभी जर्मिनेट कर सकते हैं और फिर उससे आपको गर्मियों में भी फूल मिलेंगे दूसरा तरीका यह है कि अगर आप इसी के सीट कलेक्ट करके सीट कलेक्ट करने मैंने आपको बताए थे अपने वीडियो में तो अगर आप इसी से सीट कलेक्ट करके दुबारा से इसका वो कर देते हैं, क्योंकि इसमें भी सीट पॉट बनने लगे हैं, तो अभी तो यह फ्लावरिंग कर रहा है, लेकिन जैसे जैसे ज़्यादा गर्मी आएगी, वैसे वैसे इसकी फ्लावरिंग थोड़ी कम हो जाती है, और अगर आप थोड़ी से केर करने का क्या मतलब है अभी मैं बताती हूँ आपको, तो इससे भी आप फ्लावरिंग पा सकते हैं, लेकिन फिर उतनी फ्लावरिंग नहीं हो कि जितनी आप अभी देख रहे हैं, बहुत कम फ्लावरिंग होती है समर्ज में, एक तो तरीका यह है कि आप इसको थोड़ा सा डारेक सनलाइट से समर्ज में बहुत होती है, दूसरी चीज है कि इसमें वाटरिंग तभी करें जब इसकी मिटी सूख रही हो, क्योंकि समर्ज में तो वैसे बहुत जल्दी मिटी सूख जाती है, और आप थोड़ा सा देख करके करें, बहुत जादा पानी भी नहीं होना चाहिए, इसके तब ही इसमें फ्लावरिंग मिलेगी आपको समर्ज में, कि इसमें पानी की कमी भी नहीं होना चाहिए, और बहुत जादा कीचड जासा पानी भी नहीं होना चाहिए, तो वाटरिंग का मैंने बता दिया है, सनलाइट का बता दिया है, अच्छा दूसरी चीज ये खाद जो तो बहुत सारे लिक्विट फर्टिलाइजर मैंने आपके साथ में शेयर किये हैं, आप उन में से बदल बदल कर लिक्विट फर्टिलाइजर इसमें टाइम टू टाइम देते रहें, और इसके अलावा ज़रूरी बात बतानी है आपको क्या होता है, जब हमारा ये प्लांट बुशिय तो आपको स्ग धियान से देखना अइसमें क्या रह लिक्विट फर्टिलाइजर भी ज़रूर पते हैं jogञातने दिखरी होती हैं, और आप स्थे में आपको ध्यान से देखना है, मिट्टी नर टोनों के बदल से ने तरिकर आङे जो पिंख मr i residence जए कर में जो पतियां टच कर रही होती हैं उनको तोड़ करके फिक दें क्योंकि उससे अगर आप ध्यान नहीं बेंगे तो उससे क्या होता है कि आपका प्लांट जो है वो नीचे से सड़ना शुरू हो जाएगा क्योंकि हम पानी डालेंगे और नीचे से उसकी पतिया मिटी से टच पा सकते हैं और साथ ही साथ समर्स वाले भी लगा सकते हैं तो समर्स वाले में आपको 100% Chances हैं जो अगर अगर अच्छा का वीडियो को लाई और शेयर जरूर से कर दे रहे हो, जल दी आपसे अगले वीडियो में यह तब टक के लिए बाए